अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए अब कुछ ही दिन बचे हैं। इसी के साथ मंदिर के अंदर स्थापित की जाने वाली रामलला की मूर्ति को अंतिम रूप दे दिया गया है। मंदिर ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय के अनुसार मैसूर स्थित अरुण योगी राज द्वारा बनाई गई मूर्ति को स्थापना के लिए चुना गया है। बीते सोमवार को एक संवाददाता सम्मेलन में सवालों का जवाब देते हुए मंदिर ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने कहा कि रामलला की वर्तमान मूर्ति को भी नए मंदिर के गर्भगृह में रखा जाएगा। चंपत राय ने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर प्रारंभ होगी और एक बजे तक पूरी हो जाएगी। यह अनुमान है। इसके बाद सभी महानुभाव, प्रधानमंत्री डॉक्टर मोहन भागवत और मुख्यमंत्री अपने मनोभाव प्रकट करेंगे। मैसूर के रहने वाले योगी राज मशहूर मूर्तिकारों के परिवार से हैं। उनका कहना है कि उनका परिवार ढाई सौ साल यानी कि पिछली पांच पीढ़ियों से ये काम कर रहा है। योगी राज की गिनती देश के सबसे अधिक मांग वाले मूर्तिकारों में होती है। हालांकि उनके पास एमबीए की डिग्री है और उन्होंने कुछ समय के लिए नौकरी भी की, फिर भी वे अपने पारिवारिक पेशे में वापस आ गए। साथ ही बता दें कि 22 जनवरी को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के सभी कार्यक्रम पूर्ण हो जाएंगे। इसके अगले दिन यानी कि 23 जनवरी से राम भक्तों के लिए मंदिर खोल दिया जाएगा। राम भक्त गर्भगृह में रामलला के दर्शन कर सकेंगे। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने इसको लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली है। भक्तों के दर्शन कराने के साथ इसी तारीख से प्रथम तल का निर्माण शुरू हो जाएगा। निर्माण समिति के अध्यक्ष के मुताबिक भूतल पर रामलला विराजमान होंगे। प्रथम तल पर सभी भाइयों के साथ राम दरबार होगा। भूतल और प्रथम तल तक दर्शन की अनुमति सभी को होगी, लेकिन दूसरे तल पर केवल विशेष अनुष्ठान का केंद्र बनाया गया है। इस वजह से वहां जाने की अनुमति सभी को नहीं मिलेगी। वहीं रेलवे के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि अयोध्या में राम मंदिर प्रतिष्ठा समारोह से पहले शीर्ष प्राथमिकता पर किए जा रहे पटरियों के दोहरीकरण और विद्युतीकरण के कारण 16 से 22 जनवरी तक ट्रेनों की आवाजाही प्रभावित रहेगी। वंदे भारत सहित 10 ट्रेनें रद्द कर दी गई है, जबकि दूसरे एक्सप्रेस सहित 35 ट्रेनें वैकल्पिक मार्गों पर चलेगी। 14 अन्य ट्रेनों के परिचालन पर भी असर पड़ेगा।